स्नातकोत्तर पूर्वार्ध के विद्यार्थियों, आप लोगों का स्वागत है। मैं Dr.Vatsala आपको द्वितीय प्रश्न पत्र पढ़ाऊंगी और सर्वप्रथम मैं आपको कालिदास की कालजयी कृति मेघदूत को पढ़ाएंगे। मेघदूत के दो भाग हैं, पूर्व मेघ और उत्तर मेघ। या जब कथानक बताऊंगी तो इसमें उसका विस्तृत वर्णन करूंगी। मेघदूत क्या है? संदेश काव्य है, इसको दूत काव्य भी कहते हैं और Sanskrit साहित्य का तो इसे प्रथम गीति काव्य कहते हैं। वैसे तो गीति काव्य के स्रोत हमें सामवेद में, वेदों में उपलब्ध होते हैं, लेकिन लौकिक Sanskrit साहित्य का अगर प्रथम गीति काव्य कहा जाए तो मेघदूत है। इसे खंड काव्य भी कहते हैं और यह करुण विप्रलंभ गीति काव्य है। खंड काव्य क्यों कहते हैं? महाकाव्य को आपने पढ़ा है कि महाकाव्य जो होता है उसको कहते हैं सर्गबंधो महाकाव्यम उच्यते तस्य लक्षणम आशीर्नमस्क्रिया वस्तु निर्देशो वापि तन्मुखम। महाकाव्य जो होता है स्वर्गबंध होता है, कई सर्गों में होता है और काव्य शास्त्रियों ने महाकाव्य के तरह तरह से लक्षण प्रतिपादित किए हैं, थोड़े बहुत अंतरों के साथ। इसी प्रकार आचार्य विश्वनाथ ने साहित्य दर्पण में खंड काव्य का लक्षण किया है कि खंड काव्यम भवेत् काव्यस्य देशानुसारी च। महाकाव्य में किसी चरित्र का, किसी पहलू का का संपूर्ण वर्णन होता है। संपूर्ण आयामों का वर्णन कई सर्गों में महाकवि करता है और उस सर्ग में वर्णन करने के भी विविध आयाम होते हैं। लेकिन खंड काव्य में क्या होता है, किसी व्यक्ति के चरित्र का, किसी पहलू के केवल एक पक्ष का वर्णन किया जाता है, प्रत्येक पक्ष का वर्णन खंड काव्य में नहीं किया जाता है। अब मेघदूत की रचना का स्रोत क्या है, आखिर कहाँ से प्रेरणा मिली महाकवि को मेघदूत की रचना करने की? तो कालिदास के ग्रंथों को अगर हम देखें तो पता चलता है कि वाल्मीकि रामायण तथा पुराणों का कालिदास के ऊपर स्पष्ट प्रभाव पड़ा है। महामहोपाध्याय मल्लिनाथ का यह कथन पूर्ण सत्य है कि भगवान रामचंद्र जी ने सीता जी के लिए हनुमान जी को दूत बनाकर जो संदेश दिया था, उसी से प्रेरणा पाकर महाकवि कालिदास ने मेघदूत की रचना की है। और इस तथ्य का प्रमाण मेघदूत के कई कतिपय स्थलों को देखने से स्वयं ज्ञात हो जाता है। जब आप मे, मे उत्तर पूर्व अरे मेघदूत का पूर्व मेघ और उत्तर मेघ पढ़ेंगे तो आपको वो श्लोक स्पष्ट नजर आएंगे कि ये वाल्मीकि रामायण का इन पर स्पष्ट प्रभाव परिलक्षित हो रहा है।
पूर्व मेघ का पहला श्लोक जैसे आप पढ़ेंगे तो जनक तन्या स्नान पुण्योदकेशु। पूर्व मेघ का ही बारहवां श्लोक है रघुपति पदैर अंकितम मेखलाशु। और पूर्व मेघ का ही अंठानवा श्लोक है दस मुख भुजोच्छ्वासित प्रस्थ संधि। उत्तर मेघ के तो सैंतालीसवें श्लोक से श्लोक से ऐसा प्रतीत होता है जैसे स्वयं महाकवि कह रहे हों कि मेघ को दूत बनाकर संदेश भेजने की यह प्रेरणा मैंने सीता को कहे गए हनुमत संदेश से ली है। लिखते हैं महाकवि, इत्याख्याते पवन तन्यम मैथिली वोन्मुखी सा। इसी प्रकार रामायण में वर्णित हनुमान जी का हाथी और पर्वत की चोटी से सादृश्य एवं कामरूप होना। जब हनुमान जी लंका में प्रवेश करते हैं तो अपने शरीर को छोटा करके प्रवेश करते हैं। कामरूप होना यानी इच्छा अनुसार रूप धारण करना मेघदूत में भी मेघ के लिए बतलाया गया है। सुबेल पर्वत पर स्थित लंका के समान कैलाश पर्वत की चोटियों के मध्य में बसी हुई अलका का वर्णन, लंका में हनुमान की तरह अलका में मेघ का सायंकाल की वेला में प्रवेश, लंका प्रवेश के समय हनुमान जी के द्वारा अपना शरीर छोटा करने के समान यक्ष का संदेश कहने के लिए मेघ का लघु रूप धारण करना, राम के वियोग में अशोक वाटिका में स्थित सीता की करुण दशा की भांति यक्ष पत्नी की मार्मिक अवस्था का वर्णन एवं हनुमान जी के द्वारा संदेश कहने के समय अभिज्ञान देने तथा संदेश कहने के समान मेघदूत में भी मेघ के द्वारा अभिज्ञान देने तथा अन्य कतिपय समानताओं के आधार पर कहा जा सकता है कि कालिदास ने अपनी कृति मेघदूत में रामायण से पर्याप्त प्रेरणा ली है। मेघदूत का प्रेरणा स्रोत क्या है? रामायण है। इतनी प्रचुर समानताओं को कहते हैं कि एकाएक ये वर्णन मेघदूत में आ गए हैं, कहना समीचीन नहीं होगा, अर्थात उचित नहीं होगा। किसी को दूत बनाकर भेजने की भारतीय प्रथा अति प्राचीन है, किंतु स्वतंत्र रूप से दूत काव्य का प्रणयन सर्वप्रथम महाकवि कालिदास ने ही किया है। मेघ को दूत बनाने की कल्पना महाकवि की अपनी है। पंडित हरिनाथ दे ने लिखा है कि कालिदास के पूर्व चीन के महाकवि स्यू कांग ने अपने काव्य में सर्वप्रथम मेघ को दूत बनाया था, किंतु गमनागमन के साधन से विहीन अति दुर्गम मार्ग वाले तत्कालिक समय में सुदूर देश के एक कोने में किसी के द्वारा कुछ काम करने से महाकवि की मौलिकता का व्याहनन नहीं हो सकता है कि यह महाकवि ने चीन के कवि से प्रेरणा ग्रहण करके मेघदूत की रचना की, क्योंकि उस समय आवागमन के साधन नहीं थे और कहाँ चीन और कहाँ भारत, बहुत दूरी थी। इसलिए ऐसा कहना कि उनके ऊपर चीन के महाकवि से से उन्होंने प्रेरणा ली है, यह उचित नहीं है। है और महा, ये महाकवि की अपनी मौलिक सोच है। अब आप देंगे कि मेघदूत के संदेश प्रेषण का उपजीव्य तो वाल्मीकि रामायण है, किंतु मेघदूत के कथानक का उपजीव, आखिर इस कथानक को महाकवि ने कहाँ से ग्रहण किया? यह उपजीव क्या है? ब्रह्म वैवर्त पुराण है। ब्रह्म वैवर्त पुराण में योगिनी नामक आषाढ़ कृष्ण एकादशी का महात्म्य वर्णित है। उस प्रसंग में वहाँ एक कथा आती है। अलका के अधिपति यक्षराज कुबेर, जो कि शिव जी के परम भक्त थे, शिव जी का अबाध बिना किसी विघ्न बाधा के दैनिक अर्चन उनका प्रिय व्रत था। उनकी पूजा में नित्य नूतन पुष्प लाकर देने के लिए एक सेवक नियुक्त किया गया था। उसका नाम था हेममाली। हेममाली की पत्नी विशालाक्षी परम सुंदरी थी। एक दिन एक घटना घटी। हेममाली मानसरोवर से फूल तो लाया, किंतु वह सीधे क्या हुआ, कुबेर के पास ना जाकर अपनी पहले प्राणवल्लभा पत्नी के पास चला गया। प्रियतमा की प्यारी प्यारी बातों का आनंद लेने में हेममाली इतना डूब गया, इतना निमग्न हो गया कि उसे अपने कर्तव्य की बात भूल गई। इधर कुबेर मध्याह्न में शिव जी की पूजा करने के लिए फूलों की प्रतीक्षा में बैठे रहे कि कब हेममाली आएगा और फूल दे और मैं पूजा करूं। जब पूजा का नियत समय बीत गया तब कुबेर के मन में क्रोध ने जम लिया। कुबेर क्रोधित हो गए। उन्होंने शिव जी का तिरस्कार करने के कारण हेममाली, जो यक्ष हेममाली था, उसको कुष्ठ रोगी होने तथा वर्ष भर कांता से वियुक्त होकर मर्त्यलोक में रहने के लिए श्राप दे दिया। इसी कथानक के आधार पर महाकवि ने अलकापुरी में रहने वाले किसी यक्ष को शापवश रामगिरी पर रहने वाला बनाया है। कथानक के आगे का जो अंश है, पहले तो ये खंड काव्य तो एक ही अंश का वर्णन करना था, काव्य के अनुरूप न होने से महाकवि ने इसे छोड़ दिया है।
इस प्रकार हम देखते हैं कि महाकवि ने काव्य के अनुकूल पुराण के अंश को लेकर तथा अनुपयुक्त अंश को छोड़कर अपनी अनुपम कल्पना शक्ति के माध्यम से मेघदूत की रचना की है। मेघ को दूत बनाने तथा वियुक्ता प्रिया को संदेश कहने में महाकवि की दक्षता स्पष्ट परिलक्षित होती है। अब महाकवि ने जो मेघ को दूत बनाकर भेजा, उसकी भी बहुत से काव्यशास्त्री आलोचना करते हैं कि मेघ तो निर्जीव वस्तु है, इसको दूत बनाकर कैसे भेजा जा सकता है। तो सबसे पहले इस पर टिप्पणी किसने की? काव्यशास्त्री भामह ने। भामह ने मेघ को दूत बनाकर भेजने की आलोचना करते हुए कहा कि निर्जीव यानी वाक शक्ति, वाणी से रहित मेघ, शुक, चंद्र आदि पदार्थों को दूत बनाकर भेजना युक्ति रहित है, क्योंकि वे अपने संदेश को दूसरों से स्पष्टतया प्रकट नहीं कर सकते हैं। भामह ने इसे अयुक्तिमत दोष के नाम से अभिहित किया है कि भाई इस प्रकार जो संदेश भेजे जाते हैं वो अयुक्ति युक्त दोष से युक्त होते हैं। भामह की इस प्रकार की आलोचना का खंडन कालिदास ने बड़ी बड़ी ही भावुकता के साथ कर दिया है। कामार्ता ही प्रकृति कृपणाश्चेतना चेतनेषु, काम से पीड़ित प्राणी चेतन तथा अचेतन के झमेले में नहीं पड़ता, वह तो उत्सुकता तथा उत्कंठा का शिकार बना रहता है। परंतु फिर भी मेघ को दूत बना दूत बनाने में सुंदर युक्ति की सत्ता है। मेघ तो सूखते हुए पौधों को जल से सींचकर झड़ने से बचाता है। यहाँ तो एक जीता जागता प्राणी विरह के मारे अधमरा बना हुआ है, सिसक रहा है, वह भी किसी धन कुबेर के क्रोध का भाजन बना हुआ प्रेयसी से वियुक्त होकर जीवन यापन कर रहा है। फलतः वह विशेष रूप से मेघ की मेघ की दया का पात्र है, अनुकंपा का क्या है, भाजन है। कालिदास के इस समर्थन की ओर भामह ने अपना क्या किया, अपना सिर झुकाया। अब ये जो कथा है, इस कथा में भी जो मैंने आपको कथा बताई कि यह ब्रह्म ब्रह्म वैवर्त पुराण से ली गई है, इस कथा में भी तरह तरह की कथाएँ मिलती हैं।
और उसमें से थोड़ा फेर बदल करके तरह तरह की कथाएँ लोग बनाते हैं। कहीं कथा ऐसी लिखी हुई मिलती है कि यक्षाधिपति कुबेर का एक अति संपन्न एवं समृद्ध उद्यान उद्यान था। उद्यान की रक्षा में एक तरुण यक्ष नियुक्त था। उसे स्वामी का कठोर निर्देश था कि इसमें अनधिकृत व्यक्ति प्रवेश न कर पाए, यानी कोई भी आलतू फालतू इस बगीचे में न घुसे। एक दिन क्या हुआ, उद्यान का रक्षक यक्ष प्रियतमा की बाहों में देर तक उलझा रह गया, यानी अपनी प्रियतमा के पास देर तक रह गया। वह अपने कर्तव्य कर्म पर विलंब से पहुँचा। तब तक इंद्र के ऐरावत हाथी ने बगीचे में प्रवेश कर उसे क्या किया, क्षत विक्षत कर दिया, यानी पूरे उद्यान को नष्ट कर दिया। समाचार जब कुबेर के पास पहुँचा तो उन्हें बहुत क्रोध आया। उन्होंने उद्यान के रक्षक यक्षाधिपति को बुलाया। समाचार पाते ही वे बड़े क्रुद्ध हो उठे। उन्होंने रखवाले करने वाले यक्ष को दंड देने का निश्चय किया, क्योंकि वह उद्यान कुबेर को अत्यंत ही प्रिय था और जो सुंदर बगीचा वो नष्ट विनष्ट हो जाए तो स्वाभाविक है कि क्रोध आना संभव है। उसे सामने बुलाकर कुबेर ने कहा, तुम एक वर्ष तक अलका से दूर, प्रियतमा से वियुक्त एवं अपनी शक्ति से विहीन होकर रहोगे। बस क्या था, यक्ष शक्ति विहीन हो यक्षपुरी से निकल आया और रामगिरी पर रहने लगा। कुछ लोग इस कथा को इस प्रकार भी कहते हैं कि कुबेर का एक सेवक यक्ष था। उसका कार्य प्रतिदिन कुबेर को पूजा के लिए ताजे फूल लाकर देना था, लेकिन जाड़े का समय था और उसकी प्रियतमा नई नवेली थी, अतः प्रतिदिन ब्राह्म मुहूर्त में उठना, फूल तोड़ना उसके लिए क्या हो गया, बड़ा ही दुष्कर कार्य हो गया। फलतः उसने एक युक्ति निकाली। वह क्या करता था, सायंकाल कलियों को वह चुन लेता था और प्रातः होते होते वो कलियाँ क्या हो जाती थीं, खिल जाती थी, विकसित हो जाती थीं। उन्हें वह कुबेर को पूजा के लिए दे आता था। जब इसको जब इसका पता कुबेर को लगा तो उन्होंने उस उस युवक यक्ष को श्राप दे दिया। श्राप की घटना वही है कि तुम पत्नी से वियुक्त होकर एक वर्ष तक रामगिरी पर रहोगे। तो इस प्रकार मेघदूत क्या है, श्राप हेतु करुण विप्रलंभ गीति है। इसमें श्राप भी है। पूरी मेघदूत आप पढ़ेंगे तो ऐसा लगता है कि कवि ने एकदम हाव भाव, जो करुणा के भाव हैं, वियोग के भाव हैं, उत्तर मेघ में उसको एकदम उतार दिया है वियोग की स्थिति का। और पूरा मेघदूत छंदोबद्ध मंदाक्रांता छंद में है, गेय है।
तो यह गीति काव्य है। अगली क्लास में आपको इसके, इसको संदेश काव्य क्यों कहते हैं, इसको गीति काव्य कहते हैं, गीति काव्य की क्या विशेषता होती है और मंदाक्रांता छंद क्या क्या होता है, ये आपको हम बताएंगे।